पिंजौर शहर में 31 मामले डेंगू के आए। पिंजौर में बुखार से पीड़ित लोगों की संख्या सबसे अधिक दर्ज की गई। पिंजौर शहर में अचानक से डेंगू के मामलों में काफ़ी वृद्धि हुई है। पिंजौर में अब तक 31 मामले डेंगू के आ चुके हैं, जबकि बुखार से पीड़ित लोग, महिलाएँ, बच्चों की संख्या ज़्यादा है। अर्बन पॉलीक्लिनिक यूपीसी पिंजौर के डॉक्टरों की टीम द्वारा हॉस्पिटल में आने वाले मरीजों की बारीकी से जाँच पड़ताल की जा रही है और डेंगू टेस्ट करवाने वालों को कालका एसडीएच हॉस्पिटल में रेफर किया जा रहा है। कालका में मात्र डेंगू टेस्ट होते हैं, जिनके बाद टेस्ट पंचकूला भेजे जाते हैं, जिनकी रिपोर्ट अगले दिन आती है। पिंजौर में 31 डेंगू मामलों की पुष्टि हेल्थ इंस्पेक्टर बलवंत सिंह ने की थी। उन्होंने बताया कि Ratpur colony, Abdullahpur colony, Bitna colony, Vishwakarma colony, Bhima Devi colony सहित अन्य कॉलोनियों में डेंगू के मामलों की संख्या सबसे ज़्यादा है, जिनके घरों में और आसपास एरिया में फॉगिंग करवाई जा चुकी है और सभी मरीजों को फिलहाल बेड रेस्ट पर भेजा जा चुका है। हेल्थ इंस्पेक्टर बलवंत सिंह ने बताया कि उनकी टीम सोर्स डिडक्शन कर सभी वार्डों के घरों में जाकर चेकिंग कर रही है। वहीं हेल्थ डिपार्टमेंट की ओर से पंचकुला की टीम के साथ मिलकर फॉगिंग भी करवाई जा रही है। पिंजौर शहर में 31 डेंगू के मामले आ चुके हैं, जिनमें बुखार के मरीजों की संख्या अधिक पाई जा रही है। बुखार की मिली शिकायत के बाद कुछ मरीजों ने दम भी तोड़ा है। फिलहाल पिंजौर शहर की अलग अलग कॉलोनियों में स्थिति नाजुक है। बुखार के अधिक मामले सामने आ रहे हैं। लोगों को एहतियात बरतने की सलाह दी गई है और उन्हें बेड रेस्ट करने को कहा गया है और लोगों को घरों के आसपास साफ सफाई और पानी खड़ा ना रहने दे की सलाह दी गई है।